नमस्कार दोस्तों, CURRENT AFFAIRS के इस वीडियो में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 18 DECEMBER 2020 और 18 DECEMBER 2020 से जितने भी CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन हैं जो राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस बैंक के द्वारा metal credit card Pioneer Heritage launch किया गया है? तो पायनियर हेरिटेज एक क्रेडिट कार्ड है और इसे लॉन्च किया गया है इंडस, इंडसइंड बैंक के द्वारा। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। और दोस्तों मास्टर कार्ड की साझेदारी में इंडसइंड बैंक ने अपने पहले metal credit card Pioneer Heritage को लॉन्च की घोषणा की है। नए क्रेडिट कार्ड विशेष रूप से समृद्ध भारतीय पेशेवर और उद्यमियों की आवश्यकताओं से मेल खाने के लिए क्यूरेट किए गए हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस कंपनी को वर्ष 2020 के लिए गोल्डन पीकॉक एनवायरमेंटल मैनेजमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो गोल्डन पीकॉक एनवायरमेंटल मैनेजमेंट पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है Steel Authority of India Limited. B option इसका सही हो गया। Steel Authority of India Limited लगातार दो वर्षों के लिए इस पुरस्कार का विजेता बना रहा है। यह पुरस्कार कॉरपोरेट को अपने पर्यावरण प्रदर्शन को बढ़ाने और मापदंड स्थापित करने के लिए प्रोत्साहित करता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा किसान कल्याण मिशन शुरू की, करने की घोषणा की गई है? तो किसान कल्याण मिशन शुरू करने का घोषणा किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। उत्तर प्रदेश सरकार किसानों की आय को दुगुनी करने के लिए इस कार्यक्रम को शुरू करेगी। किसान कल्याण मिशन नाम का यह कार्यक्रम राज्य के सभी विधानसभा क्षेत्र को कवर करेगा। मिशन के तहत राज्य में विभिन्न कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य के हजीरा में Indian coastal, Indian coast guard interceptor boat को कमीशन किया गया है? तो Indian coast guard interceptor boat को कमीशन किया गया हजीरा में, जो कि गुजरात में है। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। और यह इंटरसेप्टर बोट एल एन टी द्वारा स्वदेशी रूप से बनाया गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश में भारत के उच्च आयोग ने अठारह सौ पैंतीस, अठारह से पैंतीस वर्ष की आयु के बीच के युवाओं के लिए white liberation me to me विषय पर एक लेखन प्रतियोगिता शुरू किया है? तो भारत के उच्चायोग के द्वारा शुरू किया गया है 18 से 35 वर्ष की आयु के युवाओं के लिए white liberation me to me विषय पर एक लेखन प्रतियोगिता, जो कि बांग्लादेश में शुरू किया गया है। सी ऑप्शन इस, सॉरी डी ऑप्शन इसका सही हो गया।
बांग्लादेश ने भारत के उच्चायोग ने, यानी बांग्लादेश में भारत के उच्चायोग ने 18 से 35 वर्ष की आयु के बीच बांग्लादेशी युवाओं के लिए white liberation me to me विषय पर एक विशेष लेखन प्रतियोगिता शुरू की। इसे विजय दिवस के पूर्व संध्या पर लॉन्च किया गया है। बांग्लादेश ने 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया है। इस दिन बांग्लादेश पाकिस्तान से मुक्ति प्राप्ति की और 1971 में बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान के नेतृत्व में एक स्वतंत्र राष्ट्र बन गया है बांग्लादेश। अगला प्रश्न है, भारत और किस देश के बीच चिल्हाटी हल्दीबाड़ी रेल लिंक को 55 वर्षों बाद फिर से खोला गया है? तो चिल्हाटी हल्दीबाड़ी रेल लिंक जो है यह भारत और बांग्लादेश के बीच में है। डी ऑप्शन इसका सही हो गया। भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान इसे बंद कर दिया गया था। इस रेल लिंक का उद्घाटन 17 दिसंबर 2020 को भारत और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के आभासी शिखर सम्मेलन के दौरान हुआ है। चिल्हाटी हल्दीबाड़ी रेल लिंक कोलकाता से सिलीगुड़ी तक ब्रॉड गेज मुख्य मार्ग का एक हिस्सा था। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत सरकार ने किसके साथ 1000 मिलियन डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो न्यू डेवलपमेंट बैंक के साथ। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। कार्यक्रम कोविड 19 महामारी के प्रतिकूल आर्थिक प्रभाव को कम करने में सरकार का समर्थन करेगा और प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन कार्यों के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्रों में आर्थिक सुधार को सक्षम करेगा। यह ग्रामीण मांग को प्रोत्साहित करने के लिए आर्थिक गतिविधि और रोजगार सृजन की सुविधा प्रदान करेगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस व्यक्ति को एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के उपाध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं दोस्तों शशि शेखर वेम्पति। ठीक है, सी ऑप्शन सही हो गया, शशि शेखर वेम्पति। ठीक है, शशि शेखर वेम्पति प्रसार भारती के सीईओ हैं। इन्हें तीन वर्षों के लिए एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है। एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन का गठन उन्नीस में संतावन देशों और क्षेत्रों में दो सौ छियासी से अधिक सदस्यों के साथ प्रसारण संगठन के एक पेशेवर संघ के रूप में किया गया था। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसके द्वारा इकोनॉमिक डिप्लोमेसी वेबसाइट लॉन्च किया गया है? तो इकोनॉमी डिप्लोमेसी वेबसाइट लॉन्च किया गया है एस जयशंकर जी के द्वारा। डी ऑप्शन सही हो गया। इसमें भारत की आर्थिक क्षेत्रीय और राज्यवार ताकत का प्रदर्शन किया जाएगा। वेबसाइट विदेशी निवेशकों को आकर्षित करने के उद्देश्य से सरकार की व्यावसायिक पहल, नीतिगत सुधार और प्रोत्साहन करने में आसानी पर केंद्रित है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत के गरीब, गरीबों और कमजोर लोगों को कोविड 19 के प्रभाव से बचाने के लिए भारत सरकार और किस बैंक के बीच 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किया गया है?
तो 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किया गया है कोविड 19 के लिए प्रभाव से लोगों को बचाने के लिए, जो कि विश्व बैंक के साथ किया गया है। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। इससे पहले भी दोस्तों 750 मिलियन अमेरिकी डॉलर के पहले ऑपरेशन को मई 2020 में मंजूरी दी गई थी। कार्यक्रम गरीबों के लिए संबंधित और पर्याप्त सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए राज्य और केंद्र सरकारों की क्षमता को मजबूत करेगा। इसके साथ ही दोस्तों विश्व बैंक ने विकास पहल का समर्थन करने के लिए 800 मिलियन डॉलर से अधिक की चार भारतीय परियोजना को मंजूरी दिया है, जिसमें शामिल है छत्तीसगढ़ समावेशी ग्रामीण और त्वरित कृषि विकास परियोजना, नागालैंड कक्षा शिक्षण और संस्था विधि परियोजना और द्वितीय बांध सुधार और पुनर्वास परियोजना। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भारत में अपने मैसेजिंग प्लेटफॉर्म पर स्वास्थ्य बीमा और माइक्रो पेंशन उत्पाद लॉन्च करने की योजना बना रही है? तो व्हाट्सएप, ठीक है, D option sorry B option इसका सही हो गया। व्हाट्सएप वित्तीय संस्थानों के साथ साझेदारी में सूक्ष्म बीमा और माइक्रो पेंशन उत्पादों के पायलट प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है। यह स्वास्थ्य बीमा उत्पादों को उपभोक्ता को प्रदान करने के लिए एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के साथ साझेदारी कर रहा है। अगला प्रश्न है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने संयुक्त राष्ट्र के सर्वोच्च पर्यावरण सम्मान 2020 चैंपियंस ऑफ अर्थ अवार्ड के छह पुरस्कारों की घोषणा की है। इसके अनुसार किस देश के प्रधानमंत्री फ्रैंक बेनिमारामा को वैश्विक जलवायु कार्रवाई और जलवायु उत्तरदायी राष्ट्रीय विकास की उनकी प्रतिबद्धता के लिए नीति नेतृत्व श्रेणी में सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों ये जो है फ्रैंक बेनिमारामा, ये फिजी के प्रधानमंत्री है। सी, सी ऑप्शन इसका सही हो गया और इन्हें संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के तहत चैंपियंस ऑफ अर्थ अवार्ड के लिए चुना गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में किस व्यक्ति को चीन में संयुक्त राष्ट्र के आवासीय समन्वयक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो चीन में, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र के आवासीय समन्वयक के रूप में नियुक्त किए गए हैं सिद्धार्थ चटर्जी। डी ऑप्शन इसका सही हो गया, सिद्धार्थ चटर्जी। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस ने भारत के वरिष्ठ संयुक्त राष्ट्र अधिकारी सिद्धार्थ चटर्जी को चीन में संयुक्त राष्ट्र के आवासीय समन्वयक के रूप में नियुक्त किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने भारतीय तटरक्षक बल के ऑर्डर के पांचवें और अंतिम अपतटीय गश्ती पोत को लॉन्च किया है, तो इसका नाम क्या है? तो गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा जो भारत तटरक्ष तटरक्षक बल के द्वारा पाँच तो पोतों का ऑर्डर दिया गया था, जिसमें यह लास्ट पोत बचा हुआ था जिसका डिलीवरी हो गया है। और दोस्तों इसे दोस्तों कमीशन किया गया था गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा और इसका नाम है दोस्तों आई सी जी एस सक्षम। ए ऑप्शन इसका सही हो गया।
नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में किस व्यक्ति को freedom of the city of London पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो freedom of the city of London पुरस्कार से सम्मानित किए गए हैं इबोनी रेनफोर्ड ब्रेंट और माइकल होल्डिंग, ठीक है। तो ए बी दोनों सही है, तो सी ऑप्शन सही हो गया, उपयुक्त दोनों। माइकल क्लार्क वेस्ट इंडीज के, सॉरी यहाँ पे माइकल होल्डिंग हो जाएगा, माइकल होल्डिंग वेस्ट इंडीज के पूर्व क्रिकेटर और ब्लैक लाइव्स मैटर अभियान को समर्थन देने वाले हैं। और ये ब्लैक लाइव मैटर्स तो है, ये काले गो, काले और गोरे व्यक्ति को लेकर एक अभियान है, ठीक है, तो इसके समर्थक करता है। और इबोनी रेनफोर्ड ब्रेंट जो है ये इंग्लैंड महिला टीम की पूर्व खिलाड़ी है, ठीक है, और इन दोनों को freedom of the city of London पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों ये था इसका CURRENT AFFAIRS। चलते हैं रिवीजन की तरफ। तो रिवीजन का पहला प्रश्न, हाल ही में आरबीआई ने मुद्रा नोटों को प्राप्ति, भंडारण और प्रेषण के लिए किस शहर में एक स्वचालित बैंक प्रसंस्करण केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो जयपुर में, बी ऑप्शन सही हो गया। दूसरा प्रश्न, हाल ही में किस व्यक्ति को टीआईई ग्लोबल समिट 2020 में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो बिल गेट्स को। तो बी ऑप्शन सही हो गया। तो कल के प्रश्न, दोनों प्रश्न का सही उत्तर बी हो गया, ठीक है। आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में किस भारतीय अभिनेता को स्पाइस मनी का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? दूसरा प्रश्न है, हाल ही में किसके द्वारा 16 दिसंबर 2020 को स्वर्णिम विजय मशाल प्रज्वलित किया गया है और भारत पाक युद्ध की 50वीं वर्षगांठ की जश्न की शुरुआत की गई है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।